सो गुड मॉर्निंग गाइस तो चलिए नए महीने की आज से शुरुआत कर रहे हैं, यानी कि एक मई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को हम लोग पढ़ रहे हैं इस वीडियो में। तो इस प्रश्न में क्या पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत का पहला अपग्रेडेबल एटीएम ये किसने लॉन्च किया? तो आंसर होगा हिताची पेमेंट सर्विसेज ने। और ये आपको बता दूं जापान की कंपनी है और अभी इसी ने भारत का पहला अपग्रेडेबल एटीएम लॉन्च किया है। अच्छा, इस अपग्रेडेबल एटीएम की खास बात क्या है? तो इसकी खास बात यह है कि इसे आप कैश रिसाइकलिंग मशीन की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सिंपल सा अगर आपको मैं समझाऊं एक लाइन में, इसका मतलब यह हो गया कि आप इससे पैसे तो निकाल ही सकते हैं, साथ में पैसे भी जमा कर सकते हैं। अब हो सकता है आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे कहें कि इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई, इस तरह की मशीन्स तो ऑलरेडी भारत में अवेलेबल है जहां पे हम खुद जाकर के मशीन में पैसे डिपॉजिट करते हैं। तो इसका भी जवाब मैं आपको देता हूं, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा अंतर मैं आपको और बता दूं कि जो आपकी बैंक ब्रांचेज होती है ना, जहां पे उस बैंक के बाहर ही एटीएम लगे होते हैं, एटीएम मशीन्स लगी होती है, तो जब आप पैसे डिपॉजिट करते हो उन मशीन में जाकर के, तो इस तरह की मशीन आपको बैंक ब्रांचेज में ही मिलेंगी। बाहर दूसरी जगह आपको केवल एटीएम मिलेंगे जहां से आप पैसे विड्रॉ कर सकते हो, निकाल सकते हो। जमा करने वाली मशीन केवल बैंक ब्रांचेज में ही उपलब्ध होती है। एक तो ये बात ध्यान रखना। और जो दूसरी बात आप कह रहे हो कि इस तरह की मशीन ऑलरेडी अवेलेबल है मार्केट में जहां पे आप पैसे डिपॉजिट कर सकते हो, बिल्कुल होंगी, लेकिन पैसे निकालने वाली अलग होती है, जमा करने वाली अलग होती है, इसी तरह की होती है। लेकिन हिताची पेमेंट सर्विसेज क्या कह रहा है, ये हमारी जो अपग्रेडेबल एटीएम मशीन है, यहाँ पे आप पैसे तो निकाल ही पाओगे, साथ में आप इसे कैश रिसाइकलिंग मशीन की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हो, यानी कि इसी में इसी में आप अपने पैसे को डिपॉजिट भी कर पाओगे। कोई अलग-अलग मशीन नहीं है, एक ही मशीन दोनों का काम करेगी, डिपॉजिट करने का भी और विड्रॉल करने का भी। अभी बात समझ में आ गई? तो इसीलिए मैंने कहा ये भारत का पहला है, पहला है इस तरह का। अच्छा, एटीएम से संबंधित कुछ प्रश्न बनते हैं आपके Current Affairs के ही, मैं आपको रिवाइज कर रहा हूं यहाँ पे। तो एक तो आपको याद रखना, भारत का पहला यूपीआई एटीएम किसने लॉन्च किया था, तो वो इसी ने किया था, हिताची पेमेंट सर्विसेज ने। ये प्रश्न भी कुछ दिन पहले मैंने आपको Current Affairs के रिवीजन वाली क्लास में भी बताया था। अगर आप वो रिवीजन वाली क्लास देखते हैं या Current Affairs का रिवीजन करते हैं हमारे साथ तो आपको याद होगा। अगर आपसे पूछे भारत का पहला रियल गोल्ड एटीएम ये कहां पे स्थापित किया गया था, हैदराबाद आंसर होगा। अगर पूछे भारत का पहला ग्रेन एटीएम कहां पे स्थापित किया गया था, गुरुग्राम आंसर होगा। और पूछे किस बैंक ने डल झील पर एक तैरता हुआ एटीएम लॉन्च किया था, तो आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। अब एक होमवर्क प्रश्न आपके लिए छोड़ के जा रहा हूं। अभी लक्षद्वीप में ब्रांच खोलने वाला पहला प्राइवेट बैंक कौन सा बना था? अभी कुछ दिन पहले ही हमने पढ़ा था, बताओ इसका उत्तर क्या होगा। हम अगला प्रश्न देखते हैं।
फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसे नवरत्न का दर्जा मिला है? तो आंसर होगा हुडको और इरेडा को। तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के सार्वजनिक उद्यम विभाग ने इरेडा और हुडको को नवरत्न कंपनी का दर्जा दे दिया है। इरेडा की फुल फॉर्म होती है Indian renewable energy development agency limited. मतलब ये एक नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है जो रिन्यूएबल एनर्जी परियोजनाएं, जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, उनको ये वित्तीय सहायता देती है, फाइनेंशियल हेल्प करती है। और हुडको की फुल फॉर्म तो आपको पता ही होगा, housing and urban development corporation limited. तो अभी इनको नवरत्न कंपनी का दर्जा मिल गया। अभी तक ये मिनी रत्न कंपनियां थी, नवरत्न कंपनियां अब बन गई हैं। अच्छा, अगर किसी कंपनी को नवरत्न कंपनी का दर्जा मिल जाता है, नवरत्न कंपनी का स्टेटस अगर उसे मिल जाता है, तो इसका सबसे बड़ा फायदा क्या होता है? इसका फायदा ये होता है तो वो कंपनी एक हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट बिना गवर्नमेंट की मंजूरी के ले सकती है। ये इसका सबसे बड़ा बेनिफिट होता है। आपको याद हो तो अभी कुछ दिन पहले ही, शायद शायद अप्रैल के महीने में ही हमने पढ़ा था, एक कंपनी और थी जिसे नवरत्न कंपनी का दर्जा मिला था। याद है क्या आपको? मैं बात कर रहा हूं नेशनल फर्टिलाइजर्स लिमिटेड को। और इसी तरह से एक आपने और सुना होगा महारत्न कंपनी। देखो, जो मिनी रत्न कंपनी होती है उसको तो अपग्रेड किया जाता है नवरत्न कंपनी में, और जो नवरत्न कंपनी होती है उसे अपग्रेड किया जाता है महारत्न कंपनी में। और अभी वर्तमान में टोटल कितनी महारत्न कंपनियां हैं? तो तेरह हो चुकी हैं। तेरहवें नंबर की बनी थी ऑयल इंडिया लिमिटेड, उससे पहले बारहवीं बनी थी R E C rural electrification corporation limited. और नवरत्न कंपनियों में अभी हमने देख लिया, ये तीन अभी 2024 में ही नई कंपनियां हैं जिनको नवरत्न कंपनियों का दर्जा मिला है। ये आप ध्यान में रखना। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किसने मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका के लिए 2024 कैम्ब्रिज समर्पित शिक्षक पुरस्कार को जीता है? जो प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी अच्छी जानकारी आपको दूंगा और बहुत सारे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स का मैं आपको रिवीजन कराऊंगा, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना। इसका तो उत्तर हो जाएगा जीना जस्टस। तो शारजा गर्ल्स ब्रांच की ये शिक्षिका हैं जीना जस्टस, जिन्होंने अभी मध्य पूर्व और उत्तरी अफ्रीका के लिए 2024 कैम्ब्रिज समर्पित शिक्षक पुरस्कार जीता है। जीना जस्टस ये मूल रूप से केरल के तिरुवनंतपुरम की रहने वाली है और उन्हें उनके परामर्श और दान के प्रति समर्पण के लिए पहचाना जाता है। बाकी कैम्ब्रिज समर्पित शिक्षक पुरस्कार की बात करें तो ये असाधारण प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय के शिक्षकों के सम्मान के रूप में दिया जाता है। और शिक्षक से एक अवार्ड आपके माइंड में क्लिक करना चाहिए, ग्लोबल टीचर प्राइज, शिक्षकों का सबसे इंपॉर्टेंट या सर्वोच्च पुरस्कार है ये ग्लोबल टीचर प्राइज, हर साल दिया जाता है। तो अब मैं आपसे पूछूंगा 2023 का किसे दिया गया था? ये बिल्कुल लेटेस्ट अभी शायद दिसंबर में ही दिया गया था और मैंने आपको बताया भी था। तो क्या आंसर होगा? सिस्टर जेफ। और ये कहाँ की है? ये पाकिस्तान की है। और मैं आपको देखो ये भी डिस्क्लेमर दे दूं, ये भी बता दूं कि आज तक कुछ ऐसे टीचर हैं जो Current Affairs पढ़ाते हैं, वो आज तक इस अवार्ड को गलत बता रहे हैं। मैंने आपको बताया इसका उत्तर क्या है, मतलब किसे मिला ये पुरस्कार? सिस्टर जेफ को मिला है जो पाकिस्तान की है। और वहां पे बताया जाता है ये पुरस्कार दिया गया पश्चिम बंगाल के दीप नारायण नायक को, जो कि एक गलत उत्तर है। हाँ, ये पश्चिम बंगाल के जो दीप नारायण नायक हैं ये चुने जरूर गए थे, मैंने बताया भी था, ये नवंबर में मैंने बताया था, मुझे याद है। ये टॉप टेन के अंदर चुने गए थे, लेकिन ये विजेता नहीं है, विजेता यही है सिस्टर जेफ। तो ये अवार्ड जो गलत पढ़ाया जा रहा है आज भी, वो कोई छोटी मोटी जगह नहीं पढ़ाया जा रहा, जो पूरे यूट्यूब में Current Affairs का सबसे बड़ा चैनल माना जाता है स्टूडेंट्स के हिसाब से, क्योंकि वहाँ पे डेली लाखों की संख्या में स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, तो उस लिहाजा से वो वो सबसे बड़ा चैनल कहा जाता है, लेकिन वहाँ पे आज तक ये गलत पढ़ाया जाता है। और ये मुझे कैसे पता, ये मैं आपको कैसे बता रहा हूँ, क्योंकि हमारे साथ जो स्टूडेंट लंबे समय से जुड़े हुए हैं उन्हें तो मुझ पर ट्रस्ट है, क्योंकि देखो हम सब ह्यूमन बीइंग है, गलती किससे भी हो जाती है, मुझसे भी होती है कई बार, लेकिन मैं उसे दूसरे दिन करेक्ट करवा देता हूँ। तो हमारे जो पुराने स्टूडेंट हैं उन्हें तो मेरे बारे में पता है, लेकिन हमसे जो नए नए स्टूडेंट जुड़ते हैं वो मुझे कमेंट करके बताते हैं। तो इसी तरह से जब ये मैंने पुरस्कार बताया था तो उन्होंने मुझे कमेंट करके बताया, तो मैंने उनको प्रूफ दिया, भैया ये लो लिंक, यहाँ जा करके देख लो, प्रूफ देना पड़ता है। और फिर मैंने भी उनसे प्रूफ मांगा कि भैया आपने कहाँ पढ़ लिया ये, तो उन्होंने मुझे वो वीडियो भेजा, टाइम लैप्स भी भेजा कि भैया यहाँ टाइम पे जा करके देखना सर। तो मैंने जा करके देखा तो मुझे थोड़ा सा लगा कि ये अवार्ड को दिए हुए इतना टाइम हो गया, फिर भी आज तक वो गलत ही पढ़ा रहे हैं। और ये बात मैं नए स्टूडेंट्स के लिए बोल रहा हूँ कि कहीं भी आपको कोई भी दिक्कत आती है तो एक बार खुद से जाकर के गूगल पे जेन्युइन साइट पे जाके, जेन्युइन जगह पे जाके, दो तीन जगह जाकर के खुद से चेक करो। एकदम से किसी पे ब्लेम मत डाल दो कि आपने तो ये गलत पढ़ाया है। अरे जरूरी नहीं है जहां आपने पढ़ा है वहां पे भी गलत पढ़ाया हो सकता है, हो सकता है। अब मैं किसी का नाम तो नहीं लूंगा कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ, लेकिन चलो ठीक है, अभी मैंने आपको बता दिया तो ये ध्यान रखना। अब कुछ इंपॉर्टेंट अवार्ड्स मैं आपको रिवाइज कराऊंगा 2024 वाले। ये सारे 2024 के इंपॉर्टेंट अवार्ड्स हैं, बिल्कुल ध्यान से सुनना है आपको। जैसे कि अभी हमने पढ़ा था 2024 का प्रतिष्ठित लच्छू महाराज पुरस्कार ये किसने जीता, ये मैंने आपको कल ही पढ़ाया है, आपको याद होगा। और ध्यान से सुनना, ये 2024 के लिए मैं पूछ रहा हूं। तो आंसर होगा पंडित राजेंद्र गंगानाई को। और गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2024 का किसे मिला, ये आलोक शुक्ला को मिला, ये छत्तीसगढ़ के हैं। और इस पुरस्कार को याद रखना ग्रीन नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। अभी रतन टाटा जी को कीस मानवतावादी पुरस्कार मिला था। वर्ल्ड प्रेस फोटो 2024 का टाइटल जीता मोहम्मद सलेम ने। आर्यभट्ट पुरस्कार मिला अभी पावुलूरी सुब्बा राव को। बाकी अभी हमने पढ़ा था लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 मिला अमिताभ बच्चन को। एबेल पुरस्कार जिसे गणित का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है ये मिशेल टेलाग्रेन को मिला। एरास्मस पुरस्कार अमिताभ घोष को मिला। 2024 का प्रित्जकर पुरस्कार रिकेन यामामोटो को मिला जापान के। मिस वर्ल्ड 2024 का खिताब क्रिस्टीना प्रिस्कोवा ने जीता, चेक रिपब्लिक की है। 2023 का जीडी बिरला पुरस्कार मिला डॉक्टर अदिति सेंडे को। ज्ञानपीठ पुरस्कार अट्ठावनवा भी मिला दो जनों को, जगतगुरु रामभद्राचार्य जी और गुलजार को। केपीपी नाम्बियार पुरस्कार इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ को मिला। C K Naidu life time achievement award ये रवि शास्त्री और फारूक इंजीनियर को मिला। असम वैभव सम्मान असम का सर्वोच्च सम्मान है, हमारे पूर्व chief justice of India Ranjan Gogoi साहब को मिला। एम एस स्वामीनाथन पुरस्कार बी आर कंबोज को मिला।
2023 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार ये रुइक्सियांग झांग को मिला। साहित्य अकादमी पुरस्कार हिंदी के लिए संजीव को मिला मुझे पहचानो के लिए, और अंग्रेजी का नीलम शरण गोर को मिला रेक्यूम इन रागा जानकी के लिए। तैंतीसवां व्यास सम्मान अभी पुष्पा भारती को मिला था यादें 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 के लिए, और तैंतीसवां सरस्वती सम्मान मिला था प्रभा वर्मा को रुद्र सात्विकम के लिए। तो यहाँ पे 22-23 इंपॉर्टेंट अवार्ड 2024 के, के मैंने आपको रिवाइज करा दिए, ये सारे इंपॉर्टेंट है, कुछ भी मत छोड़ना। हम अगला प्रश्न देखते हैं। और हाँ, ये जो पैनल पीडीएफ मैं आपको दे रहा हूँ, जो भी यहाँ पे रिटर्न में मैं आपको दे रहा हूँ, इसकी फ्री में पीडीएफ अवेलेबल मैं आपको करवाता हूँ, और इनकी प्रैक्टिस के लिए क्विज भी आपको मिल जाएगी अपनी crack exam एप्लीकेशन पे। और स्टूडेंट्स को जो पीडीएफ को डाउनलोड करने में दिक्कत आ रही थी उसको रिजॉल्व करवा दिया है, या तो वो आज ही सही हो जाएगा देखना, आज नहीं हुआ तो कल हो जाएगा। वैसे पूरी उम्मीद है आज तक आज ही हो जाइए, तो पीडीएफ फिर आपकी डाउनलोड हो जाया करेगी। और कुछ स्टूडेंट्स हैं जो मुझे इस तरह के मैसेज करते हैं कि एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रही है उनके, तो भी देखो बाकियों की तो हो रही है, डेली 200-300 स्टूडेंट क्विज लगा रहे हैं, तो फिर आपकी क्यों नहीं हो रही है। देखो फिर हो सकता है कि आपके या तो इंटरनेट में प्रॉब्लम हो रही हो, और इसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप अपने घर में जो और सदस्यों के मोबाइल होते हैं या फिर अपने दोस्तों के मोबाइल में एक बार अपनी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके देखो क्या उनके भी चल रही है या उनके भी नहीं चल रही है, तो आपको पता लग जाएगा कि हाँ भाई मेरे इंटरनेट में या मोबाइल में ही दिक्कत है। क्योंकि अगर होती तो समझ में आता कि नहीं चल रही है, मैं आगे क्या बोलूँ फिर। तो ये काम करना आप, फिर मुझे बताना। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं हाल ही में किसे इंडियन वैक्सीन मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा डॉक्टर कृष्णा एला को। तो ये भारत बायोटेक के सह संस्थापक हैं डॉक्टर कृष्णा एला। इनको अभी दो सालों के लिए भारतीय वैक्सीन निर्माता संघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। यहाँ पे इन्होंने किनका स्थान लिया? अदार पूनावाला का, जो आप जानते हो कौन है, Serum Institute of India Pune के सीईओ हैं। देखो इंडियन वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन की बात करें तो स्थापना होती है 2010 में, और इसी के अध्यक्ष बन गए ये डॉक्टर कृष्णा एला। बाकी ऑप्शन पे चलो, इंपॉर्टेंट नाम है नईमा खातून, अभी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की पहली महिला वाइस चांसलर यानी कि कुलपति बनी। Nalin Prabhat national security guard के डायरेक्टर जनरल बने तो दिनेश कुमार त्रिपाठी। याद रखना ये अभी 1 मई 2024 से हमारे नए नौसेना प्रमुख नेवल चीफ बन चुके हैं। किनका स्थान लिया? आर हरि कुमार का। अच्छा, यहाँ पे दो प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं कि अभी आत्मा यानी कि ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के नए हेड कौन बने थे और भारतीय बैंक संघ के नए अध्यक्ष कौन बने? क्योंकि इसी से मिलता जुलता मैंने आपसे प्रश्न पूछा है, इंडियन वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के नए हेड कौन बने, तो आंसर होगा डॉक्टर कृष्णा एला। तो इस तरह का प्रश्न भी तो बन सकता है, और हमने पढ़ा है अभी कि ऑटोमोटिव टायर मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के हेड कौन बने थे, मतलब जितनी भी टायर मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां हैं उनका ये एक संघ है, उसके अध्यक्ष। और उसी तरह से भारतीय बैंक संघ के भी अभी नए अध्यक्ष बने थे। तो ध्यान रखना, अभी तो मैं उत्तर बता रहा हूं आपको। आत्मा का ये उत्तर होगा अर्नब बनर्जी बने थे और भारतीय बैंक संघ के बने थे एम वी राव।
अभी तो मैंने आपको उत्तर दे दिया, लेकिन जो आपके रिवीजन वाली क्लास जब मैं कराऊंगा और ये प्रश्न आएगा तब मैं आपको उत्तर नहीं बताऊंगा, तब आपसे प्रश्न पूछूंगा और तब आपको उत्तर करना पड़ेगा। हमारी रिवीजन क्लास में यही तो मज़ा आता है अगर आप क्लास अटेंड करते हो तो। मैं प्रश्न बताते हुए भी चलता हूँ, पूछते हुए भी चलता हूँ। तो अगर आप एक्टिव लर्नर हो तो वो क्लास आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में किस देश ने कामिकेज ड्रोन को लॉन्च किया? तो आंसर होगा ईरान ने। तो अभी ईरान ने रशिया के लेसेंट ड्रोन के जैसा दिखने वाला ही एक नया कामिकेज ड्रोन को लॉन्च किया है। जब रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया था ना, तो वहां पे उसने ये लेसेंट ड्रोन का इस्तेमाल किया था, तो उसी के जैसा दिखने वाला है ये कामिकेज ड्रोन, जिसको अभी लॉन्च किया किसने? ईरान ने। ये ड्रोन की खासियत बता दूं मैं आपको, 30 से 60 मिनट तक की उड़ान भर सकता है, हवा में रह सकता है और ये 6 किलो तक का पेलोड अपने साथ ले जा सकता है। और इसके रेंज कितनी होगी, कितनी रेंज कवर कर सकता है, तो 40 किलोमीटर तक। अच्छा, यहाँ पे ईरान लेकर के चलूंगा आज मैं आपको, लेकिन उससे पहले ड्रोन से संबंधित कुछ Current Affairs में प्रश्न हमने पढ़े थे, वो मैं आपको रिवाइज कराऊं। एक तो याद रखना, अभी आईआईटी गुवाहाटी ने भारत का सबसे बड़ा drone pilot training organisation launch किया था और भारत का जो ग्रीन रोबोटिक्स कंपनी है इसने विश्व का पहला एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम लॉन्च किया था, जिसका नाम इंद्रजाल रखा था। बाकी अभी गरुड़ एरोस्पेस ने सीमा गश्ती निगरानी ड्रोन को लॉन्च किया था, इसका नाम त्रिशूल है, ये 2024 में ही पढ़ा हमने। और अभी आईआईटी जम्मू ने sound based anti drone system को भी डेवलप किया। उसके अलावा भी भारतीय नौसेना में शामिल पहला स्वदेशी स्टार लाइनर ड्रोन, जिसका नाम है दृष्टि 10, इसको बनाया है किसने? अडानी डिफेंस एंड एरोस्पेस ने। किसकी मदद से? इसराइल की एक कंपनी है एल्बिट सिस्टम, उस कंपनी की मदद से। और भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन हुआ था उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में। और याद रखना, भारत का पहला ड्रोन परीक्षण केंद्र कहाँ पे खुला? तमिलनाडु में। और भारत की पहली पुलिस ड्रोन यूनिट किस शहर में लॉन्च की गई? चेन्नई। अच्छा, मोदी जी ने भारत के पहले किस यात्री ड्रोन का अनावरण किया था? तो आंसर होगा अरुण। और ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला पहला राज्य बना था हिमाचल प्रदेश। और स्वास्थ्य सेवा में ड्रोन लॉन्च करने वाला पहला भारतीय राज्य बना था उत्तराखंड। अच्छा, किस देश ने ड्रोन के आयात यानी कि इंपोर्ट पर प्रतिबंध लगाया? तो आंसर होगा भारत। नागरिक हवाई क्षेत्र में ड्रोन को अनुमति देने वाला पहला देश बना था इसराइल। देश का पहला ड्रोन स्कूल कहाँ पे खुला था? मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। और मध्य प्रदेश के ग्वालियर में ही प्रदेश के पहले ड्रोन मेले का आयोजन भी किया गया था। याद रखना, भारत की पहली ड्रोन फॉरेंसिक लैब का कहाँ पे स्थापित की गई थी? तो केरल में। तो ये तो मैंने आपको ड्रोन से संबंधित सारे के सारे प्रश्न यहाँ पर रिवाइज करवा दिए। और अपने सेशन की यही खास बात है कि क्वेश्चन से संबंधित ही सारे प्रश्न मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, ऐसे कुछ भी उठा करके रिवाइज नहीं करवा देता कि ड्रोन का प्रश्न है तो एक प्रश्न मैंने स्पोर्ट्स का रिवाइज करा दिया, एक अपॉइंटमेंट्स का रिवाइज करा दिया, एक सबमिट का रिवाइज करा दिया। नहीं, ऐसा करना हो तो मेरे लिए तो बहुत आसान हो जाएगा, लेकिन उस प्रश्न से संबंधित जो पूछा जा रहा है, जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो हमारे दिमाग में चल रहा है प्रश्न पढ़ते वक्त, उसी से रिलेट करके सारे प्रश्न मैं आपके लिए इकट्ठे करके करके लेकर के आता हूँ। और ऐसा करने में ही मेहनत लगती है। कुछ भी उठा करके रिवाइज करवा दो, कुछ भी मेहनत नहीं है। तो आपका सेशन बनाने में बहुत मेहनत लगती है दोस्तों। तो बस आपसे एक गुजारिश है, एक रिक्वेस्ट है, अपने वीडियोस को, अपने crack exam चैनल को सपोर्ट जरूर किया करो। मुझे अपने ही लोगों का सपोर्ट नहीं मिल पाता, डेली बोलना पड़ता है। तो वीडियो को लाइक जरूर करें अगर अच्छा लगता है, और अपने दोस्तों के साथ में स्टडी ग्रुप में, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, जो भी आप इस्तेमाल करते हैं, एक बार प्लीज़ वहाँ पे शेयर ज़रूर करें अपने वीडियोस को। ये छोटी सी हम्बल रिक्वेस्ट है मेरी तरफ से। और आज के वीडियो के लाइक का टारगेट रखते हैं सात हज़ार लाइक का। आप में से जितने लोग भी वीडियो देखते हैं, अगर उसमें से फोर्टी या फिफ्टी परसेंट भी अगर सपोर्ट करें ना, या थोड़े से हम्बल बने, तो अपना ये टारगेट तो ईजिली पूरा हो जाए। चलो अभी मैं फिर आपको ईरान ले चलता हूँ इसी बात पे। ये रहा मैप में ईरान। देखो ईरान की कैपिटल तेहरान होती है। करेंसी अब नई हो गई है तोमान, और प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम रायसी। और चाबहार पोर्ट आपको ईरान में मिलेगा, जिसे भारत ने बनाया है। यहाँ पे दो मरुस्थल याद रखना, दस्त ए कबीर और दस्त ए लुत, ये आपको यहीं को यहीं पे मिलेंगे। रामसर स्थल आपने सुना होगा, ये यहीं पर है, जहाँ पे 2 फरवरी 1971 में रामसर कन्वेंशन हुआ था आर्द्र भूमियों के संरक्षण के लिए, वेटलैंड्स के कंजर्वेशन के लिए। इसलिए तो 2 फरवरी को हम वर्ल्ड वेटलैंड डे के रूप में मनाते हैं। अच्छा, मुझे बताना आप लोग कमेंट करके कि अभी भारत में वर्तमान में कितनी रामसर स्थल हैं, कितने हो गए हैं। और ये भी याद रखना, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का भी नवीनतम सदस्य देश नाइन्थ नंबर का बना था ईरान ही। वैसे ईरान अभी ब्रिक्स में जो पांच देश शामिल हुए हैं उसमें से एक ईरान भी है। बाकी चार कौन कौन है? यूनाइटेड अरब अमीरात, सऊदी अरब, इथोपिया और मिस्र, और एक ये ईरान हो गया। और कौन सा नहीं हुआ शामिल, ये प्रश्न अभी एग्जाम में पूछा गया था, तो अर्जेंटीना ये होने वाला था लेकिन नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि वहां पे एक नई प्रेसिडेंट बने अभी, उन्होंने मना कर दिया। अब यही आपके लिए होमवर्क प्रश्न है कि वहां पे जो अभी नए प्रेसिडेंट बने हैं उनका नाम क्या है। देखो प्रश्न से प्रश्न जुड़ता है, चीजों को लिंक करना सीख जाओगे ना तो मजा आ जाएगा पढ़ने में। एक ही क्वेश्चन में तीन चार क्वेश्चन आप कवर कर डालोगे। अभी उत्तर बताओ जो मैंने पूछा, हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में 2024 बैच ओपन चैलेंजर स्क्वैश का एकल खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा वेलावन सेंथिल कुमार। तो राष्ट्रीय पुरुष स्क्वैश चैंपियन है ये वेलावन सेंथिल कुमार, और अभी इन्होंने 2024 के बैच ओपन स्क्वैश टूर्नामेंट को जीत लिया है। और ये batch open challenger squash title tournament हुआ कहाँ पे था? पेरिस, फ्रांस में। और वी सेंथिल कुमार, इनका ये आठवां प्रोफेशनल स्क्वैश एसोसिएशन खिताब है। भारत के कुछ और भी स्क्वैश प्लेयरों के बारे में आपको बताता हूँ, पूछे जा सकते हैं और ये न्यूज़ में रहते हैं कई बार, जैसे कि सौरव घोषाल, ये नाम तो डेफिनेटली अभी आपने सुना होगा, संन्यास ले लिया इन्होंने। एक दीपिका पल्लिकल का नाम याद रखना, जोशना चिनप्पा, हरिंदर पाल संधू, अनाहत सिंह, ये वो नाम है जो स्क्वैश में बड़े फेमस भारतीय प्लेयर हैं। और डेफिनेटली अगर Current Affairs आप पढ़ते हो ना डेली, तो ये नाम तो आपने ज़रूर सुने होंगे। और इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ, एग्जाम में पूछ लेता है कभी कभार जो फेमस खिलाड़ी होते हैं या किसी कारण से न्यूज़ में रहते हैं, तो बताओ उनका संबंध किस खेल से है, तो ध्यान रखना। वैसे मैं आपको ये भी बता दूं, कि स्क्वैश को अभी तक ओलंपिक में शामिल नहीं किया गया है, लेकिन एक अच्छी खबर स्क्वैश प्लेयर्स के लिए ये है कि 2028 में जो समर ओलंपिक होंगे, कहाँ पे? लॉस एंजल्स में, वहां पर पहली बार स्क्वैश को ओलंपिक में शामिल किया जाएगा। और हमने पढ़ा भी है, क्रिकेट भी तो वहीं पे शामिल हो रहा है, दूसरी बार हो रहा है लेकिन क्रिकेट। आप में से कोई बता सकते हैं पहली बार ओलंपिक में क्रिकेट को कब शामिल किया गया था? देखिए बताओ तो किस किस को पता है। हम अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत के अभय शर्मा को किस देश की क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा युगांडा। तो भारत के अभय शर्मा, इनको अभी युगांडा क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया है। अच्छा, आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि अभी युगांडा, अमेरिका और कनाडा की टीम पहली बार T twenty men's world cup में हिस्सा लेंगी। अभी जो ये T twenty men's world cup होगा, कहाँ पे होगा याद रखना, वेस्ट इंडीज और अमेरिका में, नाइन्थ नंबर का एडिशन है ये। तो इसमें ये तीनों टीमें जो मैंने आपको बताई ये पहली बार हिस्सा लेंगी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, और पहली बार इसमें बीस टीमें हिस्सा ले रही हैं। अभी हमने पढ़ा था इसके बारे में, इसमें अभी तीन जनों को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है, कंफ्यूज मत होना, तीनों के तीनों हैं, युवराज सिंह, क्रिस गेल और उसेन बोल्ट। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि अभी रिसेंटली गैरी क्रिस्टर्न और जैसन गिलेस्पी, इन दोनों को कोच बनाया है पाकिस्तान टीम के लिए। ये जो गैरी क्रिस्टन है ये साउथ अफ्रीका से हैं और ये जैसन गिलेस्पी है ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। वैसे भारत में आप जानते ही हो मेंस टीम में हमारे कोच कौन है, राहुल द्रविड़ हैं, और अभी महिला टीम में नए कोच बने थे अमोल मजूमदार उनका नाम है। वैसे अभी भारतीय महिला टीम के भी नए कोच बने थे, आपको याद हो, कौन बने थे? हरेंद्र सिंह बने थे। तो ये याद रखना सारी बातें। युगांडा की कैपिटल क्या होती है? अफ्रीकी देश है ये, इसकी कैपिटल होती है कंपाला। और कंपाला आपको क्यों याद आना चाहिए? क्योंकि अभी N A M, non align movement, यानी कि गुट निरपेक्ष आंदोलन का अभी एक सत्र हुआ था, एक सम्मेलन हुआ था कंपाला में ही, तो आपको याद आना चाहिए, ठीक है। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा तीस अप्रैल को। जैज क्या होता है? तो ये संगीत में यूज होने वाला एक यंत्र सैक्सोफोन है और पश्चिमी देशों में बहुत फेमस है, हमारे इधर तो नहीं है इतना। पहली बार इस दिवस को, अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस को 2011 में मनाया गया था। और ये भी मैं आपको बता दूं कि 2024 के वैश्विक मेजबानी के लिए किस शहर को चुना गया यहाँ पे, मोरक्को के टेंजियर शहर को। तो पूरा अप्रैल तो हमने पढ़ लिया, देखो ये एक आखिरी दिवस भी था, मेरे को लगा क्यों छोड़ें, इसको भी पढ़ लेते हैं। और ये भी मैं आपको बता दूं कि 30 अप्रैल को हम आयुष्मान भारत दिवस भी मनाते हैं। आपको याद है ना, प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना, ये दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है जिसके तहत हर परिवार को हर साल पाँच लाख रुपए का बीमा कवर दिया जाता है। और कब शुरू हुई थी ये योजना? और याद रखना इस योजना को प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी कहते हैं। ये कब और कहाँ से शुरू हुई थी ये जरूर याद रखना। ये तेईस सितंबर 2018 को शुरू होती है। कहाँ से? रांची झारखंड से, ध्यान रहेगा। तो ये अप्रैल का सारा डेज का सिस्टम हमारा खत्म हो गया। अब मई की ओर बढ़ेंगे हम। अप्रैल में जितना रिवीजन करना था मैंने आपको खूब रिवीजन कराया, और जिन्होंने मेरे साथ साथ रिवीजन किया मेरे साथ साथ बोले, उनको डेज याद हो गए होंगे। अब उनको याद नहीं करना, सिर्फ कभी कभार रिवीजन कर लेना। और मैं अपनी जो crack exam एप्लीकेशन है वहाँ पे आपको टॉपिक वाइज वगैरह बना के दूंगा, जिसमें डेज वाला सेक्शन भी दूंगा, वहाँ जाके प्रैक्टिस कर लेना, बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। चलो फिर अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में शंघाई तीरंदाजी विश्व कप 2024 में भारत ने टोटल कितने मेडल जीते? तो आंसर होगा आठ। तो शंघाई तीरंदाजी विश्व कप 2024 की बात कर रहे हैं, ये कहाँ पे हुआ? चाइना के शंघाई में हुआ। और ये अभी इसका पहला चरण हुआ है तेईस से लेकर अट्ठाईस अप्रैल तक। इसमें भारत ने आठ मेडल जीते हैं, जिसमें से पांच गोल्ड हैं, दो सिल्वर हैं और एक ब्रोंज है। पदक तालिका मेडल लिस्ट में बात करोगे तो भारत पहले स्थान पर रहा, दूसरे पे साउथ कोरिया, तीसरे पे स्पेन था। तो भारत का याद रखना आप, तो भारत पहले स्थान पर है। अच्छा, आप पूछोगे कि ये पांच गोल्ड किस किसने जीते, तो इसमें बहुत सारे प्लेयर हो जाते हैं, मतलब इंडिविजुअल नहीं है, एक एक खिलाड़ी नहीं है, टीम इवेंट हुए हैं, तो बहुत सारे खिलाड़ी हो जाएंगे, तो याद रखने की आपको जरूरत नहीं है। लेकिन एक खिलाड़ी का नाम मैं आपको जरूर बताऊंगा, ज्योति वेन्नम का नाम, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने इंडिविजुअल कैटेगरी में भी, वुमेन्स टीम कैटेगरी में भी और मिक्स्ड टीम कैटेगरी में रहते हुए गोल्ड जीता है। मतलब उनकी प्रेजेंस में तीन गोल्ड आए हैं। और ज्योति वेन्नम आपने पहले भी नाम सुना होगा इनका, एशियन गेम्स में भी ये गोल्ड लेकर के आई थी। वैसे तीरंदाजी का नाम आते ही ना मेरे दिमाग में एक खिलाड़ी का नाम आ जाता है, शीतल देवी का नाम। पैरा आर्चरी प्लेयर हैं वो, पैरा तीरंदाज हैं। अभी अर्जुन अवार्ड भी मिला था उनको, तो उनका नाम आप जरूर याद रखना, एग्जाम में पूछा जाएगा इनका नाम। और अभी नेशनल आइकॉन बनाया था दिव्यांगजनों के लिए, किसने? चुनाव आयोग ने, ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस राज्य की कपड़ा शिल्प कला जिसका नाम है अजरख, इसको जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा गुजरात। तो गुजरात के सबसे प्रसिद्ध कपड़ा शिल्पों में से एक है ये अजरख, इसको अभी जीआई टैग दिया गया है। ये गुजरात के कच्छ की एक प्रसिद्ध पारंपरिक कला है। जीआई का मतलब ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। ये अधिनियम है, एक्ट है 1999 का, लागू हुआ था 2003 में, पहली बार दिया गया था सन 2004 में। किसे? तो आंसर होगा दार्जिलिंग टी को, जो कि पश्चिम बंगाल की है। तो याद रखना ये भी। तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। एक बार फिर से याद दिला रहा हूँ, सेशन अभी तक आपने लाइक नहीं किया क्योंकि एंड हो चुका है सेशन, तो अब लाइक कर देना। अगर इंतजार कर रहे हो खत्म होने का तो याद दिला दिया मैंने, शेयर जरूर करना। चलो अभी कल के Current Affairs का मैं आपको क्विक रिविजन करा दूं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो पहला प्रश्न पूछा था अभी किस एआई एंकर ने ग्लोबल मीडिया अवार्ड जीता, तो आंसर होगा सना, ये इंडिया टुडे ग्रुप की है। फिर पूछा द विनर्स माइंडसेट नाम की बुक को लिखा है शेन वॉटसन ने। फिर पूछा गोल्डमैन पर्यावरण पुरस्कार 2024 के लिए किस भारतीय को चुना गया, आलोक शुक्ला। फिर पूछा दुनिया का सबसे बड़ा एयरपोर्ट ये कहाँ पे बनाया जा रहा है, दुबई में। दुबई में भी कौन सा वाला, जो अल मकतूम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वहां पर। फिर पूछा अभी किस देश की संसद ने समलैंगिक संबंधों को अपराध घोषित करने वाला एक विधेयक पारित किया, तो आंसर होगा इराक। फिर पूछा बे लच्छू महाराज पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया, पंडित राजेंद्र गंगानाई को। फिर पूछा था अंकटाड की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में सेवा क्षेत्र निर्यात में वैश्विक स्तर पर भारत कौन से स्थान पर रहा, सातवें पे, पहले पे अमेरिका बताया।
फिर पूछा भारत और रशिया की अभी कंपनियों ने किस देश में स्थित मटाला हवाई अड्डे का संयुक्त प्रबंधन प्राप्त किया, मैनेजमेंट करेंगी अब ये, श्रीलंका में है ये मटाला हवाई अड्डा, याद रखना। फिर पूछा अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया गया, तो आंसर होगा 29 अप्रैल को। और आखिरी प्रश्न पूछा राष्ट्रीय रक्षा विश्वविद्यालय गांधीनगर ने अभी किस देश के स्टारबस्ट एरोस्पेस के साथ समझौता किया, तो आंसर होगा फ्रांस। तो चलो अभी कल के Current Affairs का भी मैं आपको क्विक रिवीजन करा दूं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था अभी गीता महोत्सव के पांचवें संस्करण का आयोजन ये कहाँ पे किया गया, तो आंसर होगा श्रीलंका में। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये आज का आपका होमवर्क प्रश्न।